पंजाब के चंडिकर उनिवर्सिटी के बाद अब फगवाडा के एक प्राइवेट उनिवर्सिटी में हंगामा एक छात्र की खुदखुशी के बाद भड़का छात्रों का गुस्सा जालंधर लोधियाना मार्क पर मौजूद युनिवरसिटी के एक छात्र ने मंगलवार शाम को कमरे में की खुदखुशी, पुलिस को बरामद हुआ सिलसाइड नोट खुदखुशी की वज़ा साफ नहीं पुलिस ने चात्र के शप को पोस्मॉटम के लिए सिविल ऑस्पेटल भेजा, चात्रों से अफवा नहीं फैलाने की अपील की उनिवरसिटी के चात्रों ने देर रात तक किया हंगामा, पुलिस ने समझा बुजा कर चात्रों को कमरे में भेजा चंडिगर उनिवरसिटी MMS केस में खुलासा ब्लैक मेल करके लड़की से बनवाया गया विडियो, रंगज और सनीर ने लड़की का किया ब्लैक मेल आरोपी लड़कों को मुंबई गुजराच से आई कॉल सही जवाब नहीं दे पाया आरोपी, कॉल टेटेल और कनेक्शन की जाच में जूटी पुलिस चन्डीकर युनिवर्सिटी के मामले में आरोपी रंकज का परिवार आया सामने कहा कि गलत तरीके से फंसाया जा रहा है आयाटी बॉम्बे में लड़कियों के टॉैलेट में तागजहंग करने वाला यूवग गिरफतार आरोपी आयाटी की कैंटीन में करता है का गिरफतार आरोपी के मुबाइल की जाज की गई है, पुलिस ने कहा कि कोई वीडियो बनाए जाने के सबूत नहीं मिले मुजफरपूर में नाबालिक लड़की की इलाज के दौरान मौत 20 दिन पहले नाबालिक के साथ हुई थी गैंग रेप की कोशिश लड़की नाबालिक लड़की को गैंग रेप का विरोध करने पर आरोपी ने जिन्दा जलाया था, मौत से पहले लड़की ने आरोपी लड़के को बताया था ना मदरसों के सर्वे के बार CM Young ने डिया सभी शिया और सुनिय वक्फ की संपत्ती की जाँच के आदेश एक महीने में रिपोर्ट मांगी CM Young का सभी लिला प्रशासन को आदेश वक्फ की संपती की जाँच की जाए और revenue record में दर्ज की जाए यूपी सरकार ने 1989 के रिविन्य विभा की आदेश को खारिश किया एक महिने में जाचपूरी करने का निर्देश यूपी विधान सबा 2022 सितंबर को रचेगी इतिहास पहली बार महिला विधायकों के लिए विशेश सत्र सीम योगी ने महिला MLA इसको लिखा पत विशेश सत्र में विधान सबा की 47 और विधान परिशत की 6 महिला MLA ही रखेंगे अपने विशेश सरकार की तरफ से मिशन शक्ति के तहट किये गए कामों को भी रखा जाएगा सबा में सीम योगी ने सपा पर साधा निशाना कहा जब सपा की सरकार बनी यूपी का नुकसान हुआ हम पिछली सरकार की गलतियां सुधार रहे समाजवादी पार्टी के सांसर शफिकुर रहेमान बर्ग का बीज़ेपी पर डिशाना नफरत की राजनीती बीज़ेपी को दोहजार चौबिस में ले डूबे की बगका आरोप पैगंबर की गुस्ताकी के खिलाफ नहीं खुलती सरकार की जुबान नवीन जिंदल और नुपूर शर्मा को नहीं किया गया गिर्फतार असांसद बर्क ने बच्चा चोरी के शक में मारपीत की घटनाओं को मौबलिंचिंग करार दिया उन्होंने इसे सरकार की नाकामी बताया AIMIM चीफ असदुदिन ओवेसी को श्रीनगर पुलिस का जवाब श्रीनगर की जामिया मस्जित पूरी तरह से खुली इसलिए असदुदिन ओवेसी को दो टूक दूर रहना जानकारी नहीं होने का बहाना नहीं हो सकता कश्मीर में मल्टीप्लेक्स खुले जाने पर भढ़के थे ओवेसी कहा कि सरकार पहले जामिया मस्जित खुले हर शुकरवार बंद रहती है मस्जित कॉंग्रेस अध्यक्षपत की दौड में राजस्तान की सियम अशोग गहलो शामिल आज दो पहरे दिल्ली में करेंगे सोनिया गांधी से मुलाका सीम गहलोत ने दिल्ली आने से पहले जैपूर में बुलाई विधायकों की बैटक देर रात तक चली बैटक में दिये अध्यक्षपत का चुनाव लड़ने की संकेद सीम गहलोत कॉंग्रिस की भारत जोड़ो यात्रा में हो सकते है शामिल राहूल गांधी को अध्यक्षपत के चुनाव के लिए मनाने जाएंगे सूत्रों के मताविक यदि राहूल गांधी अध्यक्षपत के लिए तयार नहीं हुए तो चुनाओ लड़ें गेज सीम गहलोट ने विधायकों से कहा नामांगन करूँगा तो बता दूँगा जहां भी रहूँगा राजस्थान की सेवा करूँगा अशोग गैलोट ने राजस्थान में एंटी इंकंबिंसी से किया इंकार विधायकों सिका की चुनाओं के लिए मैदान में चूट पड़ो राहूल गांधी के कॉंग्रिस अध्यक्षपत का चुनाओ लड़ने की संभावना कम सूत्रों के हवाले से खबाद राहूल गांधी कॉंग्रिस की भारत जोड़ो यात्रा में 29 सितंबर को करनाटक पहुचेगी यात्रा 30 सितंबर को अध्यक्ष का चुनाओं के नामंकन की आखरी तारी कॉंग्रिस नेता जायराम रमेश का बयान प्रदेश कॉंग्रिस कमेटीओ ने प्रसाफ भारत कर राहूल गांधी को पार्टी का अध्यक्ष बनाने की मांग की सोन्या गांधि से मुलाकात के बाद कॉंग्रिस माजचेव केशी वेनु गुपाल बोले राहूल गांधी ही बताएंगे कि चुनाव लड़ेंगे या नहीं जार्कन कॉंग्रेस ने प्रस्ताफ पारित किया राहूल गांधी हो पार्टी अध्यक्ष कुरान में जिक्र होने से हिजाब आवश्यक प्राथमिक धार्मिक प्रथा नहीं बन जाएगी सुप्रीम कोर्ट में सॉलिसेट जनरल तुशार मेहता ने दी दलील हिजाब के समर्थन में जे डी एस नेता इबराहिम का बयान कहा इंदरा गांधी भी सिर्फ पर पल्लू लेती थी वो भी एक तरह से हिजाब ही था स्कूल सिलेवस में गीता को लेकर करनाटे के सिक्षा मंतरी बीशी नागेश का बयान कुरान धार्मिक कुस्तक गीता नहीं साल 2019 में आलिया मदरसा से 9000 से जादा किताबे चोरी हुई थी आजम खान के बेटे अब्दुल्ला आजम के दो दोस्तों की सूशना पर हुई बरामदगी सलीम और अनवर की 8 गंटे के लिए पुलिस ने ली थी रिमांट सलीम और अनवर आज फिर सुभा आट बजे से शाम चार बजे तक रहेंगे रिमांट वर्पुलिस कर सकती है और बरामदगी संग परमुग मुहन भागवत ने देश के मुस्लिम बुद्धी जीवियों से मुलाकात की दिल्ले के उदासी आश्रम में मुलाकात की खबर मुलाकात में पूर्व मुख्य चुनावायुक्त S.Y. Qureshi और दिली के पूर्वैल जी नजीब जंग शामिल मुलाकात के दोराल मुस्लिम बुद्धी जीवियों ने जताई सैमती कहा कि सामपरदाइक, सद्भाव और सुलह के बिना देश की प्रगती संबब नहीं गांधिवादी दर्शन के जरिये समुदायों के बीच रिष्टों को मजबूत करने का सुझाव इस फेहल को आगे बढ़ाने के लिए तैयार की गई योजना प्येम मोधी आज बुलाई उन्होंने कैबिनेट की बैठ के कई मुद्धों पर चर्चा करेंगे एरपोर्ट से बाहर निकलने के बाद एमेले दिनेश सिंग ने पत्रकारों के सवालों से कन्नी काटी कहां कि तबियत खराब है सुबादेंगे जानकारी एक सील सूटकेस लेकर पतना एयरपोर्ट से बाहर निकाली आयकर विभाग की टी बिहार के सियम नितिश कुमार का केंदर पर आरोप प्रदेश के लिए विशिश पैकेज पर सेंटर से नहीं मिल रहा है समर्थन सियम नितिश कुमार का केंदर पर अटैक केंदर में होती है केवल भाशनवाजी नहीं होता कोई का फूलपूर से चुनाव लड़ने की अटकलों को सेम नितिश ने क्या खारिच कहा कि इस सिर्व विपक्ष को एक जूट करने का मकसद उंबई के गोरे गाओं में उद्धव ठाकरे आशिव सेना की सभा को करेंगे संभोधे सत्ता परिवर्तन के बाद ठाकरे पहली बार जन सभा करेंगे शाम को छे बजे होने वाली जनसवा में उद्धव ठाकरे शिवाजी पार्क विवाद पर कर सकते हैं समोते राजय सरकार भी निशाना साथ सकते हैं उंबर के शिवाजी पार्क में दशेरा रैली करने पर उद्धव गुट का बयान हम शिवाजी पार्क में ही करेंगे रैली इज्वाजत मिले या ना मिले कोई फर्क नहीं पढ़त मराठा अलक्षन पर सेम शिंदे ने बनाई छे मंत्रियों की कमिटी चंद्रकान पार्टील राधा किश्नव पार्टील गरिश महाजन दादा भूसे शंभूराज देसाई और उदर सामन साब बीजेपी अद्धक्षो जेपी नड़ा ने गुजरात के मोरभी मी किया रोडशो विधान सवा चुनाब की रणनीती बनाने में जुटे राज़कोर्ट में बीजेपी अद्धिक जेपी नड़ा ने कहा कि हम देश का चहरा और भागे बदलने के लिए राज़नीती में हैं वणोद्रा में केज़िवाल के सामने लगे मोधी मोधी के नारे अपोर्ट से केज़िवाल के बाहर निकलते ही लोगों ने मोधी मोधी के नारे लगाए पुर आईपेस अधिकारियों के केजिवाल के खिला आवराश्टरपती को चिठी एमदाबाद में पुलिस अधिकारियों से बससलू की कारोप लगा है पुलिस ने प्रदर्शन कारियों को दोड़ा दोड़ा कर पीटा, ग्यारा सो अधावन असिस्टेंट प्रोफेसर और लाइब्रीडियन की हुनी है भरती लाठी चार्ज के दोरान पुलिस वालों ने तोड़ी मर्यादा महिला कैंडिडियोट को भी डंडे से पीटा तिनो युवक कनाटक के अलग-अलग हिस्सों में धमाके की कर रहे थे प्लाइनिंग, मुख्य आरोपी शरीक अभी भी पुलिस के पकड़ से पार जैपुर में बीजेपी का हला बोल लंपी, बिमारी के मुद्दे पर विधान सबा कूच गहलोच सरकार पर ला परवाही का आरोग जैपुर में पुलिस और बीजेपी कारे करता भीड़े बेरिकेट से सतिश पुनिया को धक्का मार कर पुलिस ने नीचे गिराया आम आद्मी पार्टी के विधायक अमान तुल्ला खान को आज कोट में किया जाएगा पेश दिली की एंटी करप्शन ब्रांच ने किया था गिरफता शराब गोटाले को लेकर बीजेपी ने आप पर लगाये ने आरोफ पार्टी पर अपने उमीदवार का ठीका देने का रूप लगा उत्राखंट सरकार के मंत्री मंदल में जल्द हो सकता है बड़ा फिर वदल सूत्रों के वाले से ख़वर बीजेपी आ आलाकामान ने सीएम धामी से मांगी मंत्रियों विधायकों की रिपोर्ट दिली पुलिस की यो डबलू उत ने जैकलीन फंडानिस की कॉस्ट्यूम डिजाइनर लिपाकशी को भेजा है समन मनी लॉर्डरिंग के केस में पुछताच की जाएगी नौच ओविस पर गना जिले के टीटा गड़्ज जाएंगे एंसी पीसी आज चीफ प्रियंक कानून गो स्कूल की छट पर हुए बम ब्लास्ट की करिंगे जाँच यूपी के आजमगर्ड में एक शुक्स के सिर में गोली मार कर हत्या गाओं की ही रहने वाले दो लोगों पर लगाँ लखनों के पारा थाना इलाके में एक फैक्ट्री में देर रात लगी आग एक मजदूर के मारे जाने की खबर बगस्तिंग इंटर कॉलेज के पास अवे दुरूप से चल रही थी तारपनिल तेल की फैक्ट्री आग पर काबू पाया गया मुजफरपूर के भ्रमापुरा इलाके में होटल में लगी आग तीन लोगों को किया गया रस्क्यू फायर विगेट की टीम ने घंटों मशकत के बाद आग पर काबू पाया शौर्ट सर्केट से आग लगने की आशंका आग लगने के दोरान मची अफरा तफ्रीज सीधी के सहारे लोगों को होटल से निकाला गया भाहा गाज़बाद में पत्रकार को धमकी के मामले में पुलिस ने आरोपी को गेरेस्ट किया 12 सितंबर को मिली ती जान से बाने की धमकी कानपूर में अवैद दुकानों पर चला बुल्डोजर के डिये कॉलनी में राम लीला मैदान में अतिक्रमन पर बनाए गए थे दुका पुलिस ने नोट चापने की मशीन सहित प्रिंटर किया बरामद इंक और नोट चापने वाला का आगज और कई कहमें कल किया बरामद वश्य बंगाल के बीरभू में नाबालिक का शव मिलने से हंगामा लोगों ने की अचजनी भारी संक्या में पुलिस मौजूद शांति निकेतन इलाके में घर की छट से मिली डेट बोडी पुलिस की सीनियर अधिकारी मौके पर पहुंचे पुलिस ने बदमाशों के पास से लूटे गए गहने और कैश बरामत किया अपराधियों के पास से पिस्टल और कार्थूस मिला पुलिस ने एक महला को किया गिरफतार बच्चे की हत्या को लेकर की जा रही है पूचताच पानी की बोतलों पर फर्जी आएसाई मार्क लगा कर इसे बेचा जाता था अध्य प्रदेश के इंदोर में स्कूटी से 20 लाख रुपे की चोरी पुलिस मामने की जांच में चुटी वोपाल में हीटन रंड का केस सामने आया तेज रफतार कार ने चार पुलिस वालों को कुछला एक ही हालत गंभीर पंजाब के प्रठान कोट में बिजली का तार चूने से एक शक्स घायल हो गया पुलिस ने अस्पताल में कराया भरत पुलिस के मताबिक मांगसी ग्रूप से विशप्त है शक्स कैंट रेलवे स्टेशन प्रशक्स ने बिजली के तार को पकड़ा कुतुब मिनार पर मालिकाना हग जताने वाले शक्स की आचिका खारिच की गई परिसर में पूजा करने की मांग पर 19 अक्टूबर को सुनवाई अमरावती मडर केस में एनाईय को चार्शी दाखिल करने के लिए और 90 दिन का समय मिला सुप्रिम कोट का केंद्र सरकार को नोटेस एन्टी एचाईवी दवाईयों की कमी का आरोप लगाने वाली याचिका परमाग जवा अक्टर अर्मान कोली को बॉम्बे हाई कोट से मिले जमानत एक साल बाद होगी रहाए देश के आठ आड़ आई आईटी संसानों में नए डारेक्टर्स की नियुकती प्रेजिडेंट मूर्मु ने दीमंजूरी केंद्रे शिक्शा मंत dafür ले ने दी जानकार दिली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय का एलान पराली को खाद में बदलने के लिए वाय और डीकंपोजर का छुड़काव करेंगे गोवा के यूरी अले माउ बने कॉंग्रेस के विधायक दलके ने तासुनिया गांधी ने की नुखती स्कूल में गांधी जी पर भजन का किया गया था विरोड़ इन दौर में नवरात्री की तैयारिया शुरू माद उर्गा की प्रतीमा की जा रही है तैयार केदारनाथ में बदला मौसम का मिजाज उची चोटियों पर हुई सीजन की पहली बर्फबारी बर्फबारी के बीच मौसम में बड़ी धंड़ के बर्फबारी दे के के दाना धाम पहुँचे भक्तों में चाही खुशी जमु कश्मीर के पुंच में आर्मी ने पैराग्लाइडिंग का किया आयो जन भारी संख्या में लोगों ने लिया हिस्सा फ्रांस के राष्टेपती एमेनल मैकरो ने यूएन जनर्ल असेम्बली में पियम मोदी सजटाई सहमती कहा कि पियम मोदी ने सही कहा था कि ये समय युद्ध का नहीं है सबी के सामने चुनोतियों का सामना करने का समय है। रूस की सेनका दावा यूकरेन ने रूसी कवजे वाले निकोपोल पर भी शेलिंग किये 24 गंटे में 24 गुले दागे गए। रूस की लगाया आरोग कहा सैकडो घर तबा हुए और फसर बरबाद हो गए। यूकरेन में फास्ट फूड चेन मैकडॉनल्स की वापसी कीव में खुले मैकडॉनल्स के रेस्टरॉं। स्पाइस जिट का बड़ा फैसला असी पाइलेट को बिना वेतन के तीन मैने के चुट्टी पर भेजा गया। ततिसगर की सीम भुपेश वगहिल का एलान एक नवंबर से होगी धान की करीदी। विश्व बैंक ने पंचाब को एक सो पचास मिलियन डॉलर के लोन की मंजोरी वी। वित मंत्री निर्मला सीतर अमर ने कहा अगले पांच साल में एक अरब डॉलर यूपियाई से लेन दिन का लक्षिय देश में तेजी से डिजिटल को अपना रहे हैं लोग। भारत ने शिलंका को इस साल लगबग चार बिलियन अमेरिकी डॉलर की मदद पहुचाई। उस्ट्रीलिया के खिलाव पहला टी-ट्वेंटी मैच भारत चार विकिट से हारा तीन मैचों की सीरीज में एक शूने से पीछे। रोईश अर्मा और विराट पोली फिर रहे फ्लाप रोहित ने ग्यारा और विराट ने दो रन बनाए। हारदिक पांजा ने खेली 30 गेंद में 11 रन की धमाकेदार पारी केल राहुल ने 35 गेंद में 55 रन बनाए। सूरी कुमार यादव 50 बनाने से चूके 25 गेंद में 46 रन की तुफानी पारी। अस्ट्रेलिया बले बाजों के सामने भारते गेंद बाज देखे बेबस भूबनेश्वर हर्शल ने 8 ओवर में लुटाए 101 रन। अक्षर पटेलनी की बहतरीन गेंद बाजी 17 रन देकर 3 विकट चटके। अस्ट्रेलिया की ओर से कैमरून ग्रीन ने खेली 30 गेंद में 61 रन की पारी मैथ्यू वेड ने 21 गेंद में 45 रन। उस्ट्रेलिया से हारपर रोही शर्मा ने खराब गिंदवाजी को ठहराया जिमेदार बल्लेबाजों की तारिफ की। उस्ट्रेलिया के कप्तान एरान फिंच ने कहा भारत की हार में ओ सहम फेक्टर अंदिम 4 ओवर में 50 रन दने। इंग्लेंड और भारत के बीच दूसरा वंडे आज सीरीज जीतने के रादे से उतरेगी भारते महिला टीम। विमेंस T20 एशिया कप का शेडियूल जारी 7 अक्टूबर को पाकिस्तान से बेड़ेगी टीम इंटिया। भारत का शेलंका से 1 अक्टूबर को होगा पहला मैच एशिया कप में 7 टीमे ले रही है हिस्सा। ICC ने विमेंस T20 की रैंकिंग जारी की टॉप 10 में दो भारतिये बल्लेबाज शामिर। पहले T20 मैच में इंगलेंड ने पाकिस्तान को 6 विकेट से हराया, 7 मैचों की सीरीज में इंगलेंड एक शुनने से आगे। T20 वर्ल्ट कप के लिए आयलेंड ने किया टीम का एलान एंड्रू बालबर्नी होंगे कपतान। पैट कमिंग्स को होना चाहिए औस्टेलिया वन डे टीम का निया कैप्टेन रिकी पॉंटिंग का बयार। ICC ने क्रुकेट खेल नियमों में बदलाव का किया एलान एक उक्टूपर से लागू होंगे नियम। महिला क्रिकेट टीम की पुर्व कपतान मिताली राजनुए ग्रेह मंतरी आमिश्या से मुलाकात की। वाल्ल रेसलिंग चैंपेंशिप में ब्रोंज मेडल जीत कर लौटे बजंग पुनिया का ग्रांड वेलकम ढोल नगारों के साथ भव विस्वागत किया। में फुटबॉल को बड़ावा देने के लिए सरकार करेगी मदद भारते फुटबॉल संक्या धक्ष का बयार। भारत में फुटबॉल के विकास के लिए DFL से FSDL से मिलाया हाथ MOU की असाइन। UN General Assembly में प्रियंका चोपडा का समोधन का कि आज हम एक ऐसे दौर में बैठ कर काम कर रहे हैं जब ग्लोबल एक जुटता पहले से कहीं ज़ादा जरूरी है। UN का चोपडा ने युद्ध, गरीबी, माइगरेशन, भूक और असमानता पर जताई चिंता कहा हमारी दुनिया में सब सही नहीं। सुनम को पूरने पती और बेटे की तस्विश सोशल मीजिया पर शेर की बेटे का नाम वायू का पुरा हुजा रखा। ओसकर दो हजार तेईस में जाएगी गुजराती फिल्म छेलो शो गुजरात सरकार ने दिचार काई। वपाल में अच्छे देवगन की फिल्म थैंक गौट का विरोध भगवान चित्र गुप्ट पर दर्शा आये सीन्स को हटाने की मांग। चार अक्टूबर को अली फजल और रिचा चद्धा रचाएंगे शादी, मुंबई में लेंगे साथ फेले। वेलचियर सवार लोगों की सड़क पार करने में मुंबई पुलिस ने की मदद सोशल मीडिया पर हो रही है पुलिस की तारीफ। लखींपूर खिरी में एक बाइक पर तीन सवार मिलने पर पुलिस ने किया चालान सिर्फिरे यूवक में सरयाम बाइक में लगा दी थिया। वर्दी में महिला सिपाई ने बनाई इंस्ट्राग्राम रील वीडियो वारल होने पर सस्पेंट कर दिया। जान जोखिम में डाल कर स्कूल जा रहे मासूम बच्चों का वीडियो वारल सोशल मीडिया पर लोगों ने जुताई नाराज दी। मेक्सिको में एक ही तारीख पर तीसरी बार भुकम से लोगों में दैशत 1985-2017 में भी 19 सितंबर को भुकम ने तबाई मचाए थी।